नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रेम कुमार मंडल और आप सभी का स्वागत करता हूं Study4Goals में। दोस्तों, साइंस सीरीज़ में हम लोग झारखंड दरोगा सेट चला रहे हैं। इसमें चलते चलते हम लोग आज का दिन जो है वो आठवां दिन है और आज के दिन में भी आपको ट्वेंटी क्वेश्चंस मिल जाएंगे और बिल्कुल सरल और सही एक्सप्लेनेशन के साथ आपको मिल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, आज का क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा और जानकारी दे देना चाहता हूँ कि आप अगर हमारे Study4Goals के ऐप को डाउनलोड करते हैं, एंड्रॉयड फ़ोन हो या फिर लैपटॉप हो, किसी में भी आप करते हैं, तो आपको वहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे कोर्सेस मिल जाएंगे जो कि झारखंड सरकार लेने वाले हैं। ठीक है, इसमें देखिए झारखंड कांस्टेबल सभी लोग इसके पीछे भी पड़े हुए हैं, तो उसमें आपको बहुत मिनिमम प्राइस प्राइसेस में कंप्लीट कोर्सेस अवेल कराए गए हैं। ठीक है, तो चलते हैं और आज का पहला क्वेश्चन लेते हैं। ठीक है दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन है, मनुष्य में माता के गर्भाशय में स्थित गर्भ को पोषक किसके द्वारा प्राप्त होता है? I think ये क्वेश्चन जो था पिछले सेट में ही था, यानी कि jssc अगर लगातार कई दिनों तक एग्जाम लेते हैं तो उस क्या कर रहे हैं, वो क्वेश्चन को बस चेंज कर दे रहे हैं, भाषा को चेंज कर दे रहे हैं। ठीक है, और क्वेश्चन बिल्कुल सेम है। ओके, तो एग्ज़ाम जो दिए होंगे एसआई का, जिनका बाद में पढ़ा होगा उनको बहुत आसान हो गया होगा क्वेश्चन सेट मिल जाने के बाद आंसर करना। तो इसका आंसर आप सभी को पता है कि ये जो नाल है, है ना, इसी को प्लेसेंटा बोलते हैं, है ना, प्लेसेंटा इसी का नाम है ना, प्लेसेंटा। तो इसी के जरिए क्या होता है, गर्भाशय में जो बच्चे होते हैं उसको पोषक तत्व इसी से मिलता है, तो नाल से मिलता है। ये सब तो नहीं होगा, गर्भाशय नहीं होगा, उल्बई तरल पदार्थ नहीं होगा, फाइब्रेट नहीं होगा। ठीक है, किसके द्वारा प्राप्त होता है ये पूछ रहा है, तो नाल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं और question number second, question number second में क्या है कि गति का तीसरा नियम। देखिए इसके पहले वाला सेट में गति का पहला नियम हमने बताया था कि गति का तीसरा नियम कहता है कि प्रकृति में प्रकृति में प्रत्येक क्रिया, हाँ, बल के लिए एक डैश और डैश प्रतिक्रिया होती है। आपको सभी पता है, बराबर होता है और उसके विरुद्ध होता है, है ना। देखिए ऑप्शंस देखिए, अलग दिया हुआ है और विरुद्ध दिया है। अलग तो फोर्स नहीं होता। अगर आपने किसी वाल में, किसी वाल में आपने इधर से फोर्स लगाया एफ, तो ये वाल भी क्या करेगा, आपको अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा एफ, यही होता है। ठीक है, यानी कि दोनों अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा और बराबर फोर्स लगाएगा। यही है गति का तीसरा नियम। तो देखिए कहाँ पर है, बराबर यहाँ पर है, बराबर यहाँ पर है। ऑप्शन बी में जो है समान दिया हुआ है और ऑप्शन सी में जो दिया हुआ है विरुद्ध दिया हुआ है, बिल्कुल विरुद्ध लगाएगा। बराबर और समान का मतलब तो सेम हो गया, तो ये नहीं हुआ, ये नहीं हुआ। आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा सी, बराबर और विरुद्ध लगाता है। ठीक है, पहला नियम जड़त्व का नियम, आप लोग याद रखिएगा इस चीज़ को, फिर से पूछ सकता है, क्या दिक्कत है। जड़त्व का नियम होता है पहला, न्यूटन का नियम। दूसरा में किसके बारे में बताता है? दूसरा नियम जो है बल के बारे में बताता है, वहाँ मोमेंटम के बारे में बताता है, संवेग, ठीक है, बल और संवेग इसमें रिलेशन बताता है। और तीसरा नियम क्या बताता है? ये पहला नियम हो गया, ये दूसरा नियम हो गया, और तीसरा नियम तो अभी आप लोगों ने इसको देख लिया, क्रिया के प्रति विपरीत प्रतिक्रिया होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three. Question number three क्या कहता है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पौधों द्वारा एक उपोत्पाद के रूप में इस गैस का मुक्त किया जाता है। ये देखिए बहुत साधारण सा क्वेश्चन है, अब पूरा दुनिया जानती है क्या पेड़ पौधे देते हैं। तो देखिए ऑप्शंस क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरा दिया है कार्बन मोनोऑक्साइड, तीसरा दिया ऑक्सीजन और चौथा दिया है नाइट्रोजन। तो आप सभी को पता है कि हम लोग जो सांस लेते हैं वे वो कौन उत्पादित करता है, वो पेड़ पौधे उत्पादित करता है। अगर आप प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को देखें तो आपको पता है इधर सी ओ टू होता है, और सी ओ टू क्या होता है, ऑक्सीजन जो तुम्हारा वाष्प होता है ना, उस उससे उसका यूज़ करता है, या फिर जाइलम जो है जब पेड़ पौधों के ईच एंड एवरी पार्ट में वाटर को ले आता है तो उसका यूज़ करता है। और यहाँ पर क्या होता है, सनलाइट होता है, सनलाइट के प्रेजेंस में है ना, क्लोरोफिल में ये प्रतिक्रिया हो रही है, ठीक है। तो वहाँ पर क्या हो जाएगा, वहाँ पर C six H twelve O eleven बनाएगा, शर्करा बनाएगा, और साथ में क्या करता है, ऑक्सीजन को बाहर करके देता है। ये जो ऑक्सीजन है वो क्या है, very very important for all living things, है ना, पेड़ पौधे ही इसको प्रोड्यूस करता है। इसलिए आज के डेट में हम लोग जो बोलते हैं कि ग्रीनिश एरिया होना चाहिए, सबसे ज़्यादा पेड़ पौधे लगाना चाहिए, जो कि हम लोग कर नहीं रहे हैं, ठीक है। तो आज से ही आप लोग दोस्तों पढ़ाई के साथ साथ पेड़ पौधा भी लगाना शुरू कर दीजिए। तो प्रोड्यूस क्या करता है, ये ऑक्सीजन प्रोड्यूस करता है प्रकाश संश्लेषण की अभिक्रिया में, राइट। नेक्स्ट चलते हैं question number four. Question number four कहता है कि कृत्रिम गुर्दा एक ऐसा उपकरण होता है जो खून से नाइट्रोजन का कचरा इस प्रक्रिया द्वारा हटाया जाता है। एक ही तो प्रोसेस होता है, चलिए पहले पढ़ लेते हैं इसमें क्या है। फनेलिंग है, आधान है, डायलिसिस है और परिवहन है। तो नाइट्रोजन जो होता है यानी कि अमोनिया वगैरह जो है, ये सबको किस तरीके से अलग करता है, तो हम लोग हमेशा पढ़ते रहते हैं कि ये डायलिसिस प्रोसेस होता है, डायलिसिस प्रोसेस होता है ना। तो ये इसका आंसर क्या हो जाएगा, डायलिसिस। डायलिसिस के जरिए ही तो जिसका किडनी खराब हो जाता है उसको हॉस्पिटल में डायलिसिस किया जाता है, हज़ार बार तो सुनते हैं, ठीक है। तो ये हो गया इसका आंसर। कितना कॉमन कॉमन क्वेश्चन पूछा था, आप ध्यान दीजिए। और ऐसा ही जैसा सी क्वेश्चन कॉमन ही क्वेश्चन पूछता है, बहुत हार्ड एंड फास्ट क्वेश्चन पूछता नहीं है। उस उत्पाद, उस उत्पाद को पहचाने जो जैव ईंधन है। तो जैव ईंधन पिछले बार, पिछले सेट में भी क्वेश्चन था। इसमें देखिए क्या क्या दिया है ऑप्शन, लकड़ी दिया है, कोयला दिया है, जानवरों का मल दिया है, कृषक कचरा दिया है। तो देखिए जैव ईंधन क्या होता है। जैव ईंधन सीधा सीधा बात है, जो जीव के मल है ना, आ, जैसे आपका हो गया यहाँ पर देता है कि जो हमें पेड़ पौधों से मिलता है, पेड़ पौधों से जो ईंधन मिलता है उसको हम लोग बोलते हैं, है ना। और दूसरा क्या, जानवरों का जो मल होता है, जानवरों का मल, ठीक है, और साथ में मल तो होगा प्लस जो घरों का कचरा होता है, है ना, कचरा, ये सभी जो आते हैं वो किसमें आता है, जैव फ्यूल में आता है, ठीक है, बायोफ्यूल में आता है। एक हो गया तुम्हारा बायोफ्यूल, बायोफ्यूल मतलब जैव ईंधन, और ये, अ, इस, ये किससे मिलता है हमको, बायोमास से मिल रहा है। और ये सब एग्जाम्पल किसका है, सब बायोमास का एग्जाम्पल है, राइट। तो इसमें क्या नहीं होगा, इसमें देखिए इसमें कोयला नहीं होगा, ठीक है। आंसर इसका क्या हो जाएगा, जैव ईंधन नहीं है बोल रहा है तो कोयला नहीं है, बाद बाकी तो है, लकड़ी है, जानवर का मल है, कृषक का कचरा है। तो आप बोलेंगे तो कोयला भी तो पेड़ पौधों से ही बनता है। दोस्तों बात यह है कि कोयला जो है यहाँ पर जैव ईंधन के साथ और एक पॉइंट जुड़ा हुआ रहता है, उसमें क्या जुड़ा हुआ रहता है कि ये रिन्यूएबल एनर्जी होना चाहिए, ठीक है, यानी कि हमेशा जिसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं, रिन्यूएबल होना चाहिए। और रिन्यूएबल होगा ना, ये देखिए पेड़ पौधे क्या है, आज आप आ, मतलब उसको काटे हैं, आज ही उस नया पेड़ लगा दीजिए, है ना, आपको आ, कुछ ही सालों में, एक दो सालों में ही आपको फिर से पेड़ पौधा मिल जाएगा। लेकिन कोयला को एक तो बहुत टाइम लगता है, और दूसरी बात कोयला बनता कैसे, हाई प्रेशर टेम्परेचर जो अंदर में दब जाते हैं और सौ सौ साल करोड़ों साल बाद बनता है कोयला, राइट। तो ये रिन्यूएबल रिसोर्सेस नहीं हो सकता है, इसलिए इसको हम लोग जैव ईंधन में नहीं रखते हैं, भले ये पेड़ पौधे से ही बनता है, राइट। चलते हैं question number five six. Question number six क्या है, फोटोवोल्टाइक सेल वह होता है जो डैश ऊर्जा को डैश में रूपांतरित करते हैं। तो ये भी क्वेश्चन बहुत इजी है। तो इसमें देखिए क्या दिया है सब, आ, आपको मैं अगर बताऊं, ये जैसे आप सपोज, ये सपोज सोलर पैनल है, ठीक है, सोलर पैनल में इस तरीके से बना हुआ रहता है, आपको पता है। इसमें क्या होता है, सिलिकॉन की पट्टी होती है, ठीक। तो ये क्या होता है, इसमें सन रेज इधर से पड़ा मान लो, ठीक है, सन रेज पड़ा ऐसे करके, तो ये सन रेज क्या करता है, इसके जो टेम्परेचर है उसके ज़रिए यहाँ पर जितने सारे सिलिकॉन के एटम्स होते हैं उससे क्या होता है, इलेक्ट्रॉन निकलता है, इलेक्ट्रॉन निकलता है। और इसको हम लोग क्या कर रखे होते हैं, सभी को एक दूसरे से जोड़ के रखे हुए रहते हैं, ठीक है, वायर से। और फिर वहाँ से क्या होता है, इधर लाते हैं और बैटरी के साथ जोड़ देते हैं, है ना। और ये बैटरी क्या होता है, धीरे धीरे चार्ज होना शुरू हो जाता है। ये बैटरी है, बैटरी चार्ज होना कैसे शुरू हो जाता है, इधर से जैसे मान लो कि इलेक्ट्रॉन जो है एटम से जो निकला वो इलेक्ट्रॉन आके कहाँ होता है, यहाँ पर चार्ज बैटरी में जमा होना शुरू हो जाता है, ठीक है। इस तरीके से काम कर रहा है। तो कर क्या रहा है, ये सन रेज जो है, सन रेज या सनलाइट जो बोलो, है ना, उसको किसमें कन्वर्ट कर दे रहा है, ये तुम्हारा करंट में कन्वर्ट कर दे रहा है। ओके, तो इसका आंसर क्या हो गया, यहाँ देखिए सूर्य प्रकाश को बिजली में कन्वर्ट करता है। पहला ऑप्शन था बिजली को सूर्य प्रकाश में कन्वर्ट करता है, नहीं, सूर्य प्रकाश को बिजली में कन्वर्ट करता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सूर्य प्रकाश को बिजली में कन्वर्ट करना, फोटोवोल्टाइक सेल का यही काम है। नेक्स्ट चलते हैं question number seven. Question number seven क्या है, उत्पादक उत्पादक सूर्य प्रकाश की ऊर्जा शेष पारिस्थितिकी तंत्र को उपलब्ध कराते हैं। क्या उपलब्ध कराते हैं ये पूछ रहा है। उत्पादक मतलब पेड़ पौधे बोल रहा है, ठीक है, उत्पादक तो वही लोग हैं, एल्गी वगैरह। पहला ऑप्शन दिया है कि उपलब्ध कराते हैं, ये देखिए सही गलत, ये सही बोल रहा है कि गलत बोल रहा है, एक भी नहीं और कभी कभी बोल रहा है। तो उत्पादक सूर्य प्रकाश की ऊर्जा शेष पारिस्थितिकी तंत्र को उपलब्ध कराते हैं, बिल्कुल कराते हैं ना। सूर्य प्रकाश की ऊर्जा को कन्वर्ट स्टार्च में कौन कर रहा है, पेड़ पौधे कर रहा है। तो अदर पारिस्थितिकी तंत्र में कौन आते हैं, हम लोग आते हैं और भी जानवर से आते हैं। हम लोग क्या करते हैं, पेड़ पौधे से ही भोजन प्राप्त करते हैं, तो इनडायरेक्टली तो रहा है, है ना, तो ये सही है, सही बात है, है ना, पारिस्थितिकी तंत्र को उपलब्ध कराता है। Next question number eight, question number eight क्या कहता है, एक पेंसिल जब द्रव में डुबोई जाती है तो डैश के कारण मुड़ी प्रतीत होती है। पहला ऑप्शन है प्रकाश का परावर्तन, दूसरा है प्रकाश के अपवर्तन, ऑप्शन सी कहता है प्रकाश के विभाजन और ऑप्शन डी कहता है प्रकाश के रंग। तो अगर आप इसका, इस क्वेश्चन का आंसर करना चाहते हैं तो बहुत आसान है इसको समझना, ठीक है। एक्चुअल में क्या होता है, जब ये मान लीजिए वाटर है, ठीक है, वाटर है, आपने क्या किया, इसमें एक पेंसिल को डुबोया, एक पेंसिल है मान लीजिए ऐसे करके, ठीक है, ऐसे करके एक पेंसिल है। अब क्या होता है कि यहाँ पर जिसे सनरेज पड़ा, इसके ऊपर सनरेज पड़ा, तो सनरेज क्या करता है, एक तो ये तुम्हारा विरल माध्यम है, इधर वायु है ना, एयर है, वायु है, इधर वाटर है, तो हो क्या रहा है, जो सनलाइट है वो विरल माध्यम से सघन माध्यम में जा रहा है, ठीक है। तो ऑब्वियस बात है, जब वायु से वाटर में जा रहा है, प्रकाश की गति जो होगा वहाँ पर चेंजेस होगा, मुड़ेगा वो, है ना, इधर से उधर मुड़ेगा। तो मुड़ने के क्रम में क्या होता है, इस पेंसिल का जो आकृति होता है ना, इस पेंसिल का जो छाया बनाएगा एक्चुअल में, वो क्या होता है, वो इस तरीके से मुड़ जाता है वो भी, ठीक है। अगर ये पॉइंट यहाँ पर है तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा, ठीक है, या फिर उल्टा होता है, है ना, थोड़ा ऊपर दिखाई देता है, ओरिजिनल जो है वो उसके ऊपर दिखाई देता है। इसको थोड़ा सुधार लीजिएगा, ठीक है। ये एक्चुअल में अगर यहाँ है तो आपको मतलब इधर इस तरीके से दिखाई देगा, ठीक है ना। कभी कभी पेंसिल काम नहीं करता है। हम्म, चलिए, तो ये मैंने बताया, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? देखिए क्या होता है वहाँ पर, प्रकाश का परावर्तन होता है, प्रकाश का अपवर्तन होता है, प्रकाश के विभाजन होता है और प्रकाश के रंग होते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो प्रकाश के अपवर्तन होते हैं। चूँकि थोड़ा पेंसिल चल नहीं रहा था मेरा, इसलिए दिक्कत हो गया, तो यहाँ पेंसिल के बारे में ही पूछ रहा है। ऐसे कुछ भी बताएगा, सिक्का थोड़ा ऊपर उठा हुआ दिखाई देता है, पेंसिल थोड़ा ऊपर उठा उठा हुआ दिखाई देता है। इसका कारण क्या है? इसका कारण है प्रकाश के अपवर्तन, ठीक है। प्रकाश के अपवर्तन के कारण क्या होता है, पेंसिल का पोजीशन जो है सही पता नहीं चलता है, वो थोड़ा पहले ही दिखाई देता है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine. Question number nine क्या कहता है, पुरुष नसबंदी की परिभाषा है पुरुषों में टेस्टोस्टेरोन के उत्पादन को रोकना। देखिए उत्पादन को तो हम लोग नहीं रोक सकते, ठीक है, वो नहीं चाहिए। पुरुष वास के डिफरेंस पृथक कर उनको एक तरह से बांधना या सील किया जाता है, ये किया जाता है। इसका आंसर तो यही हो गया, लेकिन और ऑप्शन पढ़ लेते हैं। नसबंदी जिसमें महिला फिलोपियन ट्यूब को बंद कर दिया जाता है, फिलोपियन ट्यूब को महिलाओं में प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन को उत्पादन रोकना, ये भी नहीं है, ठीक है। और फिलोपियन ट्यूब को तो बंद नहीं करते, ठीक। ये वाला पुरुष वास डिफरेंस पृथक कर उनको एक तरह से बांधा या सील किया जाता है, ठीक है। ये आंसर होगा पुरुष नसबंदी। या चूंकि पुरुष नसबंदी पूछा है तो फिर उसमें महिला कहाँ से घुसाएंगे हम लोग, ठीक है। चलिए question number ten, question number ten में क्या है, एक वाहन के पार्श्व दृश्य दर्पण में प्रयुक्त दर्पण है, मतलब पीछे देखने वाला दर्पण की बात कर रहा है, तो ये तो पिछला सेट में भी था। इसका आंसर क्या होना है, कन्वेक्स लेंस यानी कि उत्तल लेंस, ठीक है। उत्तल अवतल नहीं होगा, उत्तल अवतल नहीं होगा, अवतल उत्तल नहीं होगा, ये क्या होगा इसका आंसर, उत्तल दर्पण होगा। ये सब क्वेश्चन टाइम वेस्ट नहीं करना, ये सब तो सिंगल लाइन क्वेश्चन है। यूजेस ऑफ लेंसेज पढ़ लीजिएगा, हो जाएगा काम। क्षारीय व्यवहार के बढ़ते क्रम को चुने, है ना। इसमें देखिए ऑप्शन क्या है, पहला ऑप्शन है पानी है, दूसरा एसिटिक एसिड है, तीसरा है एच सी एल। यहाँ है H C L acetic acid पानी, यहाँ एसिटिक एसिड एच सी एल पानी, यहाँ एच सी एल पानी एसिटिक एसिड। तो देखिए एक तो यहाँ पर कोई भी क्षार वस्तु आपको दे नहीं रखा है, लेकिन आपसे पूछ रहा है कि वो सबसे ज़्यादा एसिडिक जो होगा उसको पहले रखिए, ठीक है। तो देखिए एच सी एल और एसिटिक एसिड है ना, इसमें जो सबसे ज़्यादा एसिडिक होता है वो होता है एच सी एल, ठीक है, एच सी एल। उसके बाद फिर क्या हो जाएगा, एसिटिक एसिड हो जाए हो जाएगा C S three C O H, right. उसके बाद फिर क्या हो जाएगा, उसके बाद आपका पानी हो जाएगा। पानी को बेसिकली हम लोग न्यूट्रल मानते हैं तभी पी पाते हैं, नहीं तो पी नहीं पाएंगे, ठीक है। तो ये हो गया।
थोड़ा सा ये हो गया, बेसिक होता है इसका, ठीक। तो इस तरीके से देख लीजिए, बढ़ते क्रम में पूछ रहा है, मतलब आपको क्या करना है, इसका पीएच मान जो है बढ़ते क्रम में लेना है, क्योंकि क्षार जो होता है सात से ज़्यादा पीएच मान होता है, सात न्यूट्रल होता है और इधर एसिड होता है। तो एसिड का जो सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड होता है उसको पहले ले लेंगे, उसके बाद ये सब लेंगे, है ना। और जो सबसे कम एसिडिक होगा उसको बाद में लेंगे, तो पानी सबसे कम एसिडिक होगा, नहीं तो हम लोग पी नहीं पाएंगे। तो यही होगा ऑप्शन, देखिए कहाँ पर मिल रहा है, ये वाला ऑप्शन बी, ऑप्शन बी जो है आपको राइट आंसर मिल गया, ठीक है। Option B is the correct answer. Question number twelve, question number twelve क्या कहता है, जब समांतर में संयोजित होते हैं तो उपकरणों के बीच डैश कोई विभाजन नहीं होता। तो देखिए, एक तो सीरीज कॉम्बिनेशन होता है और एक आपका पैरेलल कॉम्बिनेशन होता है, मतलब समांतर क्रम और तुम्हारा डायरेक्ट वाला जो होता है। तो इसमें देखिए इस तरीके से जब समांतर होता है ना तो इस तरीके से उपकरण को लगाते हैं हम लोग घरों में। देखिए उपकरण जो लगता है वो घरों में इसी तरीके से लगाए जाते हैं, पैरेलल कॉम्बिनेशन में लगाया जाता है। उसका रीज़न अभी मैं बताऊंगा, ये देखिए। और इस तरीके से मान लो जहाँ से करंट फ्लो होना है यहाँ से फ्लो हो रहा है, तो अगर करंट इस डायरेक्शन में जा रहा है तो यहाँ देखिए क्या हो रहा है, करंट इस तरीके से तो अलग अलग डायरेक्शन में चला गया। अगर इधर से आई आ रहा था तो यहाँ पर ये I one और आई टू, यानी कि करंट का विभाजन हो रहा है, ठीक है। और अगर आप यहाँ पर देखें इसका वोल्टेज का बात करें तो दोनों ही उपकरण जो लगाए गए हैं वो सेम पॉइंट के बीच में लगाए गए हैं, तो इसका विभवांतर तो चेंज नहीं होगा भी, यानी कि दोनों का ही, इस उपकरण का भी और इसका भी, दोनों का जो है विभवांतर जो है, विभव जो है वो क्या है, सेम है, वोल्टेज जिसको बोल रहे हैं ना वो सेम है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, अगर आपका ये उपकरण सपोज खराब हो गया तो ये वाला चलता रहेगा, लेकिन सीरीज में नहीं होगा। सीरीज में तो यहीं पर जुड़ा हुआ रहता है, तो अगर एक ठो खराब हो जाता है सीरीज में तो ये भी नहीं चलेगा, समझ गया ना। इसलिए घरों में क्या करते हैं हम लोग, समांतर में सभी उपकरणों को लगा के रखते हैं ताकि दूसरा वाला उससे इफेक्ट ना हो, राइट। तो यहाँ पर क्या चेंज नहीं होता है, आपसे यही तो पूछ रहा है, विभाजन नहीं होता है तो क्या नहीं होगा, तापमान, तापमान का बात नहीं कर रहा है यहाँ पर, विद्युत धारा, विद्युत धारा तो डिवाइड हो रहा है, वोल्टेज जो है डिवाइड नहीं हो रहा है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वोल्टेज। चौथा ऑप्शन देखिए प्रतिरोध दिया है, तो प्रतिरोध तो यार दोनों ही उपकरण, अगर मैंने यहाँ दो उपकरण लगाया है तो इसका जो आर होगा वो अलग होगा, इसका जो आर होगा वो अलग होगा, यानी कि दोनों का प्रतिरोध तो अलग अलग होना है, ठीक है। ये पूरा क्लियर हो गया बातें।
नेक्स्ट चलते हैं question number thirteen. Question number thirteen कहता है गुर्दे, गुर्दे यानी कि किडनी की बात कर रहा है, बीन आकार के होते हैं, मालूम है आपको, जिसमें प्रत्येक का आकार एक मुट्ठी जितना होता है। प्रतिदिन दो गुर्दे लगभग 120 से 150 क्वार्ट खून को फिल्टर करते हैं और उनसे एक से दो क्वार्ट मूत्र का निर्माण करते हैं, जिसमें कचरा और अतिरिक्त तरल पदार्थ होते हैं। फिल्ट्रेशन इकाई को क्या कहते हैं? यानी कि इसका सीधा सीधा क्वेश्चन है, जो किडनी काम करता है उसका इकाई क्या है, ठीक है। हाँ, इतना लंबा चौड़ा लिखा है, आपको जानकारी दी है, है ना। तो इसका सीधा सीधा क्वेश्चन है कि जो गुर्दा होता है उसका फिल्ट्रेशन इकाई क्या है, तो हम लोग पढ़े हैं उसको नेफ्रॉन कहते हैं। चलिए ऑप्शन देखते हैं कहाँ पर है। पहला ऑप्शन दिया है मूत्रवाहिनी, दूसरा दिया है मूत्रमार्ग, तीसरा दिया है न्यूरॉन्स और चौथा ऑप्शन में दिया है नेफ्रॉन्स। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, nephrons, right. Next question number fourteen, question number fourteen क्या है, प्रत्येक कण प्रत्येक दूसरे कण को अपनी ओर आकर्षित करता है, ठीक है, करने दो भाई, करता है तो करता है, ठीक है। एक कण जो है दूसरे कण को आकर्षित करता है, ये ले लिए, ये ले लिए। इन दो कणों के बीच का आकर्षण बल, आकर्षण बल है, अट्रैक्शन फोर्स है, अट्रैक्ट कर लो। उन कणों की सन्निहितों को गुणनफल का समानुपाती, यानी कि जो मास है इसका मान लो कि स्मॉल एम है, इसका मान लो कि बड़ा एम है तो बड़ा एम, यानी कि एम इंटू एम के बराबर है बोल रहा है, समानुपाती है। दूसरा, उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती है, यानी कि आर स्क्वायर कर दीजिए अगर यहाँ पर आर स्क्वायर डिस्टेंस है तो, ठीक है। तो ये कौन सा फोर्स है भाई, ये तो तुम्हारा क्या है, F equal to M by M divided by R square. अगर इसको समानुपाती को हटा दिया जाए तो यहाँ पर जी लग जाता है। तो इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं गुरुत्वाकर्षण के नियम, ठीक है। इसको क्या कहते हैं, गुरुत्वाकर्षण के नियम। पहला है जड़त्व का नियम, यानी कि जड़त्व का नियम तो न्यूटन्स फर्स्ट लॉ हो गया, पहला नियम इसी को बोलते हैं। दूसरा गति का नियम, गति का नियम तीन ठो है आपको पता है, है ना, वो भी न्यूटन्स ने दिया था। और चौथा ऑप्शन दे रहा है गुरुत्वाकर्षण के नियम, तो ये हो गया आंसर इसका ये वाला, ठीक है। ये भी न्यूटन के द्वारा ही बताया गया था। वैसे बहुत सारे लोगों ने इस पर रिसर्च किया था, बहुत सारी बातें बताया था। इक्वेशन का जो डेरिवेशन है वो न्यूटन ने कल के करके दिया था। तो F equal to G into M M divided by R square is the gravitational forces, ठीक है। Next question number fifteen, question number fifteen क्या है, आधुनिक आवर्त सारणी के अनुसार आवर्त में जब हम बाईं से दाईं ओर जाते हैं तो संयोजकता कोश के इलेक्ट्रॉन की संख्या एक इकाई से क्या होगा, घटेगा, बढ़ेगा, गुना होगा, बदलती नहीं है, क्या होगा। तो देखिए मैं एग्जाम्पल लेता हूँ, बाईं से दाईं का बात कर रहा है तो आपको पता है पहला एटम हो गया आपका, सॉरी पहला जो एलिमेंट हो गया हाइड्रोजन हो गया और इधर हो गया हीलियम। तो यहाँ पर देखिए इसके पास केवल एक इलेक्ट्रॉन, इसके पास जो है दो, सॉरी हाँ वही बात हो गया, एटॉमिक नंबर एक तो प्रोटॉन एक, इलेक्ट्रॉन भी एक, इसमें जो इलेक्ट्रॉन है वो हो गया दो। तो अगर आप इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करें तो ये क्या हो जाएगा वन एस वन, और अगर इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करें तो क्या हो जाएगा वन एस टू। सिंपल सा एग्जाम्पल लिया मैंने, है ना, ये एकदम बाईं ओर है, ये एकदम दाईं ओर है, यही तो क्वेश्चन पूछ रहा है, बाईं से दाईं जाना है। तो क्या हो रहा है देखिए, एक ही सेल में जो है इलेक्ट्रॉन की संख्या इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पर वन था, यहाँ पर टू हो गया। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, इसका आंसर हो गया आपका बढ़ती है ना, क्या होता है, बढ़ती है। तो सेम आप अगर आवर्त में जाइएगा, सेम आवर्त में जाइएगा, बाईं से दाईं ओर जाइएगा तो संयोजकता जो होगी वो बढ़ती जाती है, ठीक है। उसका, उसमें जो इलेक्ट्रॉन होता है लास्ट सेल में ऐड होता चला जाता है। ओके, नेक्स्ट चलते हैं question number sixteen. Question number sixteen क्या है, सूक्ष्मदर्शी के नीचे एक पत्ते के अनुप्रस्थ काट में दिखता है कि कुछ कोशिकाओं में हरे रंग के बिंदु होते हैं। तो हरे रंग के बिंदु होने चाहिए भाई, पेड़ पौधा है। यह हरे बिंदु कोशिकाओं का हिस्सा होते हैं, बिल्कुल होता है, है ना, जिनको डैश कहते हैं और उसमें क्लोरोफिल होता है। तो क्लोरोफिल होता है, ये तो स्पष्ट कर दिया क्या पूछना चाह रहा है वो। पहला ऑप्शन दिया है जाइलम, दूसरा दिया है फ्लोएम, तीसरा दिया है क्यूटिकल्स और चौथा दिया है क्लोरोप्लास्ट। तो क्लोरोफिल किसमें होता है रे भाई, क्लोरोप्लास्ट में होता है, ठीक है। इसका आंसर तो बहुत सिंपल सा था, इतना लंबा चौड़ा लिखने का जरूरत नहीं था, लेकिन एग्जाम में ऐसा ही होता है, आपका टाइम वेस्ट कैसे किया जाए ये देखता है एग्जामिनर, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए क्या होगा, और भी जान लेते हैं, इससे भी क्वेश्चन आ सकता है। जाइलम, जाइलम क्या करता है, जाइलम जो है जड़ों से, है ना, जड़ों से जो है पेड़ पौधे के अन्य भागों तक क्या करता है, वाटर को पहुंचाता है, ठीक है। ये पत्ती हो गया, मान लो इधर टर्न हो गया, इधर हो गया, तो इधर से फ्लो करता है और ऊपर की ओर ले जाता है। ये कौन करता है, जाइलम करता है। और दूसरा है फ्लोएम, तो फ्लोएम उल्टा करता है इधर से, है ना, यानी कि पत्तियों से क्या करेगा, फ्लोएम का स्पेलिंग ऐसे होता है, फ्लोएम। फ्लोएम में क्या होता है, जो खाना बन गया, अब वो खाना को ईच एंड एवरी पार्ट तक पहुंचाना है ना, तो वो कौन करेगा, फ्लोएम करेगा, ठीक है। ये दोनों ही मैंने बता दिया, इसका और इसका। इसका काम है पानी को एक, एक जगह से दूसरी जगह तक, खनिज लवण भी जो होता है उसको एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाना जड़ों से। और फ्लोएम का काम है जो खाना वाना बन गया उसको क्या करता है, पत्तियों से ईच एंड एवरी पार्ट तक पेड़ पौधे के पहुंचाना, फ्लोएम का काम है, ठीक। Next question number seventeen, question number seventeen क्या है, एक स्वस्थ वयस्क के गुर्दे में प्रारंभिक निस्वंद लगभग डैश लीटर प्रति दिन होता है, मतलब कितना फिल्टर करता है खून को, ये पूछ रहा है। ये क्वेश्चन अभी ही हम लोग वहाँ पढ़े थे, वहाँ वर्णन किया था कि 120 से लेके 150 लीटर प्रतिदिन जो है वो ब्लड को प्यूरिफाई कर रहा है। यहाँ पर क्या ऑप्शन दिया है, 180 दिया है, 190 दिया है, 170 दिया है, 165 दिया है, ठीक है। तो इस यहाँ पर जो आंसर बनाया था, है ना, आपका JSSC ने जो आंसर बनाया था वो मैं आंसर बता देता हूँ, ठीक है। वो आंसर था आपका 170 लीटर, ठीक है, 170 लीटर प्रतिदिन होता है।
Next question number eighteen, question number eighteen है, इनमें से कौन सा आर पर्यावरण के संरक्षण में तीन आर आ, में से एक नहीं है, कौन सा नहीं है? तीन आर का यूज करते हैं पर्यावरण संरक्षण के लिए, आर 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 है ना, मूवी आर है ना, आर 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 वही मूवी हो गया समझ लीजिए। तो इसमें एक्सप्लेनेशन आपको दें तो क्या क्या होता है, देखिए सबसे पहले तो होता है कि भाई आपको जो कचरा पट्टी है उसको रिड्यूस करो। दूसरा क्या हो जाएगा, अगर रिड्यूस कर लिए तो उसको हम लोग रिसाइकल कर लेते हैं भाई। रिसाइकल करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, उसको रीयूज़ कर लेंगे, ठीक है, यही है। तो इसमें कौन सा नहीं है, पहला तो रिड्यूस है, है ना, रिड्यूस है, दूसरा रिसाइकल, रिसाइकल भी है, तीसरा रिमोल्ड, ये नहीं है। आंसर क्या हो जाएगा इसका, 18 का C is the right answer. Okay, next चलते हैं क्वेश्चन नंबर 19 और आज का ये सेकंड लास्ट क्वेश्चन है। प्रति विषाणु औषधियाँ, प्रति विषाणु औषधियाँ डैश के उपचार के लिए विशेष रूप से उपयोग की जाने वाली एक वर्ग है। ऑप्शन आर जीवाणिक संक्रमण, दूसरा है विषाणु संक्रमण, चौथा है सॉरी तीसरा ऑप्शन है शैवाल युक्त संक्रमण और चौथा है कवकीय संक्रमण। अब इस क्वेश्चन में दिमाग ही क्या लगाना है, थोड़ा सा तो देखना था। यहाँ लिखा है प्रति विषाणु, यानी विषाणु के वायरस जो होता है उसके विरुद्ध काम करना है औषधियों को, तो वो कौन सा संक्रमण से होगा, विषाणु के संक्रमण से ही होगा ना। इसमें कुछ सोचना था, कुछ भी नहीं सोचना है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी और आज का ये लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी क्या कहता है, देखिए दोस्तों, इसमें कह रहा है कि लेंस की शक्ति को रूप में परिभाषित किया जाता है। पहला दिया है इसकी फोकस दूरी का व्युत्क्रम होता है, इसकी फोकस दूरी के समान होता है, इसकी फोकस दूरी के गुणज होता है और इसकी फोकस दूरी के व्यकलन व्यवकलन होता है। तो सीधा सीधा बात है, अगर लेंस का हम लोग पावर को मेजर करना चाहते हैं तो उसको हम लोग क्या करते हैं, फोकस दूरी के व्युत्क्रम के रूप में लिखते हैं। P equal to one by F होता है, P equal to one by F होता है। और इसका जो तुम्हारा यूनिट होता है, देखिए यूनिट भी पूछता है, याद रखिएगा। तो फोकस दूरी होता है मीटर में, तो वन बाई मीटर को हम लोग क्या लिखते हैं, वन बाई मीटर को हम लोग लिखते हैं डायोप्टर, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, डायोप्टर डी इनवर्स भी लिखते हैं। ओके, ये सारी बातें मैंने बता दिया। इसका आंसर जो हो जाएगा क्या हो जाएगा, इसके फोकस दूरी के व्युत्क्रम होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर क्या हो गया, फोकस दूरी के व्युत्क्रम होता है, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चंस हो गए आपके ट्वेंटी, और इस ट्वेंटी क्वेश्चंस का एक्सप्लेनेशन मैंने बहुत अच्छे तरीके से दिया है, याद रखिएगा ये सारे एक्सप्लेनेशन <clears throat> आपका एग्जाम में ये यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है। तो देखिए दोस्तों, ये आपको मैं बार-बार बताता हूँ, आप, आप अगर Study4Goals के द्वारा जो भी पुस्तक लिखे गए हैं, उसके प्रैक्टिस सेट लिखे गए हैं, अगर उसको आपको लेना है तो आप Study4Goals को फ़ोन करके भी अवेलेबल करवा सकते हैं और अ, आप परचेज कर सकते हैं मार्केट से भी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन ऑफ द डे, जैसा कि मैं डेली आपको एक क्वेश्चन जरूर से जरूर देता हूं ताकि आप कमेंट करके लिख के हमें बताएं, हम उनका जरूर से जरूर परीक्षण करते हैं और आप, हमें पता चलता है कि स्टूडेंट कितने एक्टिव हैं। पहला इसमें आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, सोडियम का रासायनिक चिन्ह क्या है। <laughs> ये बहुत साधारण क्वेश्चन है दोस्तों। देखिए ये पहला दिया है एन ए दिया है, दूसरा एस ओ, तीसरा दिया है एस एन और चौथा दिया है एस। तो आप बताएंगे इसमें कौन सा आंसर होगा, ठीक है, कमेंट सेक्शन में लिख के बताएं। देखिए आपका पीरियोडिक टेबल, ये इसका मकसद क्या है सब क्वेश्चन पूछने का, ये जो पीरियोडिक टेबल है ना, इससे ज़रूर से ज़रूर क्वेश्चन पूछ रहा है, तो पीरियोडिक टेबल को आप अच्छे से करके जाएंगे। ठीक है, ये रहा आपका आंसर की। इस आंसर की को भी आप ज़रूर से ज़रूर मिला लीजिएगा, अगर मैं कहीं गलत होऊंगा तो आपको पता चल जाएगा। फिर ये सारी पुस्तकें के बारे में मैंने आपको पहले से ही बता रखा है, है ना। और देखिए झारखंड कांस्टेबल का एग्जाम होने वाला होने वाला है, तो उसमें आपको 25 फुल लेंथ टेस्ट भी अवेलेबल है, ठीक है, इसको भी आप देखिएगा ज़रूर से ज़रूर। और हमारा टेलीग्राम चैनल के साथ ज़रूर से ज़रूर जुड़ जाइए। Study4Goals का दो चैनल आपको मिलेगा, एक खोरठा स्पेशल के लिए है और एक सारे जिसमें और सब्जेक्ट सारे मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ से जुड़ने से क्या होगा आपको दोस्तों कि जो भी अपडेट्स आपको मिलेंगे सबसे पहले टेलीग्राम में डाल दिया जाता है, जितने सारे पीडीएफ होते हैं वहाँ पर भी आपको अवेलेबल करा दिया जाता है और बहुत आसान हो जाता है आपको, शेड्यूल वाइज सारी चीज़ें मिल जाती है, ठीक है। ठीक है दोस्तों, आज का क्लास इतना ही रखता हूँ। Thanks for watching my video. और नेक्स्ट वीडियो क्लास 9 आपको लाऊंगा और उसमें भी आपको ज़रूर से ज़रूर 20 क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन बहुत अच्छे तरीके से दूंगा दोस्तों। जुड़े रहिए मेरे साथ और Study4Goals के साथ। जय हिंद।